हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? Physics Rocks में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं अपनी revision सीरीज़ में NLM circular motion and friction का फोर्थ video लाया हूँ। इसमें मैं question number 13 to question number 16 तक कवर करूँगा, यानी फोर क्वेश्चंस। स्टार्ट करने से पहले please like, subscribe and side में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि मेरे रेगुलर अपडेट्स आप लोगों को मिलते रहें, जिनकी मदद से आप लोग कर सकते हैं हाई लेवल प्रॉब्लम्स का quick and efficient revision for IITJEE Advanced Olympiad और नीट और IITJEE Mains. चलिए स्टार्ट करते हैं। Problem number 13. A small body A slides off the top of a smooth sphere of radius r. Find the velocity of the body at the moment it loses contact with the sphere if its initial velocity is negligible. ये question हो सकता है आप में से कई लोगों ने देखा हो, परंतु यहाँ पर मैंने इसको इसलिए लिया है क्योंकि मैं इसको वर्क पावर एनर्जी में जाए बिना ही सॉल्व कर दूंगा, ओनली NLM से ही इसको सॉल्व कर दूंगा। तो इसलिए मैंने यहाँ पर इसको NLM circular motion and friction के पार्ट में लिया है और आप लोगों को थोड़ा नया तरीका सिखाने के लिए मैंने इस question को यहाँ पे लिया है। ठीक है, तो question है, एक बॉडी यहाँ से टॉप पॉइंट से, कोई छोटा सा बॉडी है ये, टॉप पॉइंट से रिलीज करते हैं, initial velocity nearly zero given, negligible बोला है तो ज़ीरो लिया है इसीलिए मैंने, और थीटा एंगल पे सपोज ये जाके लीव कर देती है इस स्फीयर को। अच्छा, लीव करती होगी तो उस समय आर की वैल्यू कितनी लेंगे अपन, ज़ीरो। तो चलिए आगे इसमें देखते हैं क्या मैंने आगे यूज़ किया है। फोर्स इस पे एम जी लग रहा होगा, आर लग रहा होगा, यहाँ पे मेंशन्ड है। एम जी का कंपोनेंट कर लिया मैंने along the surface of the sphere and normal to the surface of sphere, M G sine theta and M G cos theta, जो कि यहाँ पे दिख रहे हैं दोनों। Now in tangential direction acceleration is m, uh, sorry, force is mg sin theta, which will be equal to m into at, as this force is tangential force. M A T लिख सकते हैं, तो यही मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है एम ए टी। अच्छा, ए टी यहाँ पे नहीं दिख रहा है, तो ए टी होता क्या है, rate of change of speed. तो m d v by d t is equal to m g sine theta. अच्छा, d v by d t को बच्चों क्या लिख सकते हैं, v d v by d s, kinematics में ये सीखा है, तो मैंने यहाँ पे v d v by d s लिख दिया। अच्छा, डी एस यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, थीटा एंगल है इन जनरल, तो थीटा एंगल पे थोड़ा सा डिस्टेंस और चला है तो थोड़ा सा एंगल और मूव किया होगा डी थीटा। इस डायग्राम में देखो डी थीटा, तो ये जो डिस्टेंस है ये कितना हो जाएगा, arc length, arc length is equal to R d theta. तो we can write D S is equal to R d theta in circular motion. तो मैंने यहाँ पे डी एस को आर डी थीटा रिप्लेस कर दिया है, स्मॉल आर लिया है मैंने, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। यहाँ पे स्मॉल आर लेके चल रहे हैं, मेंशन्ड हो तो ठीक है स्मॉल आर, या यहाँ पे देखो स्मॉल आर मेंशन्ड है, तो मुझे यहाँ पे भी करेक्शन कर लेना चाहिए, यहाँ पे लिखना चाहिए स्मॉल आर।
तो यहाँ से मैंने आगे बढ़ा, आर डी थीटा रख लिया, डी थीटा को यहाँ इस साइड भेजकर नीचे मैंने इक्वेशन लिख ली है एंड फिर अब मैं वेरिएबल सेपरेट कर चुका हूँ तो इंटीग्रेशन करूँगा। Initial speed is zero, final speed यहाँ पे v मान ली है, स्पीड इज़ v। तो ज़ीरो से v तक इंटीग्रेट किया एंड एंगल ज़ीरो से थीटा तक इंटीग्रेट किया, तो ज़ीरो से थीटा तक इंटीग्रेट करके मुझे v स्क्वायर की वैल्यू ये मिल जाती है, इक्वेशन नंबर वन। अगर तुम लोगों को ये question देखा हुआ लग रहा हो तो अपन ये वर्क एनर्जी थ्योरम से भी वी स्क्वायर ला सकते हैं, परंतु ये वर्क एनर्जी थ्योरम वाला मेथड तो सभी लोग अप्लाई करते हैं, तो मैंने ये दूसरा मेथड अप्लाई किया है यहाँ पे। अलोंग नॉर्मल अगर यूज़ करें, अलोंग नॉर्मल फोर्सेस को देखा जाए, जैसे मैंने अभी अलोंग टेंजेंट देखा था, तो नॉर्मल फोर्स यहाँ पे मुझे एक तो एम जी कॉस थीटा दिख रहा है और आर दिख रहा है नॉर्मल डायरेक्शन में, तो नेट होगा M G cos theta minus R. चिंता मत करो, मैं आर को जीरो रख दूंगा, ठीक है। तो M G cos theta minus R is equal to M A C. M A C, A C कितना होता है, ए सी होता है वी स्क्वायर बाई आर. तो यहाँ पे मैंने एम ए सी लिखा हुआ है, ए सी को वी स्क्वायर बाई आर रख दिया है। तो नॉर्मल फोर्स, अब पॉइंट ऑफ लीविंग पे आर कितना रख देना है मुझे, ज़ीरो, तो वो मैंने यहाँ पे पुट किया, तो मुझे यहाँ से वी स्क्वायर मिल जाता है जी आर कॉस थीटा। अच्छा, दो वी स्क्वायर मिल चुके हैं, क्वेश्चन नंबर वन में, क्वेश्चन नंबर टू में, दोनों से मैं इक्वेट करता हूँ तो मुझे कॉस थीटा की वैल्यू मिल जाती है, और इक्वेशन वन या टू में कॉस थीटा रख देता हूँ तो मुझे वी की वैल्यू मिल जाती है, और यहाँ पे वी पूछा था तो मैंने वी मालूम कर दिया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट question में, question number fourteen. Question number fourteen मुझसे कह रहा है a thin uniform elastic cord of mass M and length L naught has coefficient of elasticity K। जैसे स्प्रिंग कांस्टेंट होता है वैसे ही एक स्ट्रेचेबल स्ट्रिंग है अगर, तो कोफिशिएंट ऑफ इलास्टिसिटी बोलते हैं के, ठीक है। एंड अगर मैं उसको डेल्टा एल खींच दूंगा यहाँ से, समझो एक बात, जैसे स्प्रिंग में अपन बोलते हैं कि स्प्रिंग टेंशन कितनी डेवलप हो जाती है, K delta X, delta X is the elongation. उसी तरह यहाँ पे अगर मैं डेल्टा एल खींच दूंगा इस स्ट्रिंग को, तो यहाँ पे जो स्ट्रिंग में टेंशन डेवलप होगी that will be K delta L. Okay, तो coefficient of elasticity is just like spring constant. After having the ends of the cord joined, it was placed on a smooth horizontal plane shaped as a ring. Ring के शेप में करके रखा है इसको हॉरिजॉन्टल प्लेन पे, and set into rotation with angular speed omega about vertical axis passing through center of the ring. Find tension in the cord. तो ये जो कॉर्ड है, कॉर्ड या स्ट्रिंग, इसको हॉरिजॉन्टल प्लेन पे रख दिया और एंड जोड़ दिए हैं दोनों। लेंथ इसकी इनिशियली एल नॉट है और फिर टेबल के साथ साथ ये घूम रही है विद एंगुलर स्पीड ओमेगा, और घूमने लगी तो फिर अपने मास की वजह से रिंग खींचना चाहेगी और थोड़ा सा खींच भी जाएगी और फिर एक स्टेबल अवस्था में आ जाएगी, घूमती रहेगी। तो मुझे फाइनली टेंशन बताना है कि ये खिंच खिंचा के जो रेडियस इसका हो चुका होगा उस फॉर्म में आने के बाद इसमें टेंशन कितनी है। तो यहाँ पे मुझे सॉल्व करना है। तो देखो मैंने क्या किया है, ये रिंग का एलिमेंट कंसिडर किया है। अच्छा एलिमेंट है, मैंने जूम करके ऑलरेडी बना रखा है। डी थीटा एंगल सबस्टेंड कर रहा है सेंटर पे, दिख रहा होगा ये एंगल डी थीटा। दो तरफ एलिमेंट पे टेंशन लग रही होगी, एक इस साइड और एक इस साइड। टेंशन्स ड्रॉ कर ली, टेंशन्स का कंपोनेंट ले लिया है along the centre and along the centre and perpendicular to the line joining centre. Perpendicular में ये एंड अलोंग द सेंटर, ये देखो दो कंपोनेंट्स दिख रहे हैं, एक तो लेफ्ट वाली टेंशन का दिख रहा है और एक राइट वाली टेंशन का, दो एरोज दिख रही हैं, वो दो दिखाए हैं। तो मैंने कंपोनेंट्स की ज्योमेट्री जल्दी से देख लेते हैं। ये एंगल हाफ हाफ डिस्ट्रीब्यूट हो गया, d theta by two, d theta by two, तो ये एंगल 90 है, ये एंगल हो जाएगा 90 minus d theta by two. मैं लिख नहीं रहा हूँ, तुम लोग सब सुन लो इसको, ये 90 minus d theta by two तो बचेगा d theta by two. Similarly इधर भी डी थीटा बाई टू, तो कंपोनेंट्स के T cos d theta by two and T cos d theta by two, ये दोनों कंपोनेंट्स कैंसिल आउट हो गए। इधर बचे T sine d theta by two and T sine d theta by two, तो ये टू दिख रहा होगा, दोनों को ऐड कर दिया तो बन गया two T sine d theta by two T sine d theta by two. तो ये सेंटर की ओर नेट फोर्स आ गया। अच्छा, सेंटर की ओर नेट फोर्स इस एलिमेंट को घुमा रहा होगा, सेंटीमीटर फोर्स प्रोवाइड कर रहा होगा, बात सही है बिल्कुल। तो मैंने लिखा two T sine d theta by two is equal to centripetal force and centripetal force is equal to mass of this arc into radius of this circle into omega square. Circle बोल दो, रिंग बोल दो, एक ही बात है। D M into R into omega square. तो यहाँ मैंने देखो वही लिख रखा है, D M into R into omega square. Centripetal force is being provided by two T sine d theta by two. अच्छा, डी थीटा बहुत छोटा एंगल है। अच्छा, जब डी थीटा बहुत छोटा एंगल है तो डी थीटा बाई टू तो और भी छोटा एंगल है, और बहुत छोटे एंगल में अपन ये लिखते हैं ना sine theta is equal to theta, वहाँ से साइन हटा सकते हैं। तो यहाँ पे भी मैंने क्या किया, sine d theta by two को अगले स्टेप में डी थीटा बाई टू लिख लिया। ये देखो ये इसी तरह आया है टू टी, यहाँ पे थोड़ा सॉल्व फॉर्म में लिखा है, मैं इसको दिखा देता हूँ कैसे मैंने सॉल्व किया है। टू टी और साइन को हटा दिया मैंने, डी थीटा बाई टू लिख लिया, as the angle is very small. Two से टू कट गया तो कितना मुझे मिल गया, टी डी थीटा। यहाँ से मैंने डी एम की वैल्यू रख दी है, D M is mass per unit length, M by L. अच्छा ध्यान दो यहाँ पे मैंने एल नॉट नहीं लिखा है, लेंथ इनिशियली एल नॉट थी, लेकिन मैंने कितनी मान ली कि रिंग फॉर्म में जब बना है ये जब रिंग फॉर्म में ऐसे बना है तो इसकी टोटल लेंथ मैंने एल नॉट नहीं मानी है, ये कुछ स्प्रेड हो चुका है, खिंच चुका है, एल मान ली है। तो इलोंगेशन कितना हो गया? अच्छा यहीं से बात कर लेते हैं इलोंगेशन की भी। इलोंगेशन हो चुका है final length L minus initial length L naught. Clear है ना बात? आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे मैंने mass per unit length M by L लिखा है, क्योंकि टोटल लेंथ जो पेरीमीटर का हो चुका है वो एल नॉट नहीं है, एल है। तो mass per unit length into R D theta, ये समझ में आया? अरे आया क्या? यहाँ पे इस आर्क का मास लिखा गया है, आर्क की लेंथ कितनी है ये ये जो आर्क तुम लोगों को दिख रही है यहाँ से लेके यहाँ तक आर्क की लेंथ होगी रेडियस इंटू डी थीटा, है ना बात सही? अच्छा रेडियस इंटू डी थीटा होगी लेंथ, तो mass per unit length is M by L and length of the arc is r into d theta. This will be the mass of the element. Mass of the element means mass of the arc. तो m by L r d theta mass लिखा है क्या? M by L r d theta same लिखा हुआ है। मास रख लिया D M into R into omega square is equal to T D theta. यहाँ से डी थीटा वगैरह कैंसिल करने के बाद मुझे टी मिल जाता है, लेकिन अभी ये सॉल्व नहीं हुआ है। आर की वैल्यू मैं रख सकता हूँ, नीचे मैंने आर की वैल्यू भी रख दी है। आर की वैल्यू कैसे मिलेगी? आर की वैल्यू मुझे मिलेगी two pi R is the circumference of the circle और ring which is equal to L, तो R is equal to L upon two pi. यहाँ पे यूज़ कर ली है इस वैल्यू को। ये रखने के बाद मुझे फाइनली टेंशन ये ऑब्टेंड हुआ, सब कुछ सिंप्लीफाई करने के बाद, बट अभी सॉल्व नहीं हुआ है क्योंकि मुझे एल ही नहीं मालूम है, तो मैं इसको आंसर नहीं बोल सकता। इनिशियल लेंथ एल नॉट के टर्म्स में होता तो मैं जरूर आंसर बोलता। अब मैं लिखूंगा T is equal to K delta L. याद आया मैंने अभी शुरू में बोला था question पढ़ते टाइम ही कि टेंशन को के डेल्टा एक्स की तरह यहाँ के डेल्टा एल लिख सकते हैं, and delta L is equal to final length minus initial length या अनस्ट्रेस्ड लेंथ। तो एल माइनस एल नॉट हो गया डेल्टा एल, तो के डेल्टा एल यहाँ पे लिखा हुआ है, ये टेंशन मिल गई हमें। इसके बाद दो इक्वेशंस टी की हैं, equation number one and equation number two. इसमें एल को एलिमिनेट किया तो मुझे टेंशन मिल चुकी है। अब question क्या है, काफ़ी लोग जानते हैं कि question अक्सर ये पूछा जाता है जब उसमें स्ट्रिंग स्ट्रेचेबल नहीं होती, स्ट्रिंग नॉन स्ट्रेचेबल होती है, और स्ट्रिंग अगर नॉन स्ट्रेचेबल होती है तो उसका के ले सकते हैं इनफाइनाइट। ऐसे सोचो इसको, जैसे स्प्रिंग है, स्प्रिंग स्ट्रिंग नहीं, कॉर्ड की बात नहीं कर रहा हूँ, स्प्रिंग है, क्योंकि तुम लोग स्प्रिंग से ज़्यादा परिचित हो। अगर स्प्रिंग खींच ही नहीं रहा है, अच्छा स्प्रिंग नहीं खींच रहा होगा तो उसका के इनफाइनाइट होगा, बहुत रिजिड स्प्रिंग होगा, नहीं खींच रहा है तो के इनफाइनाइट। तो वैसे यहाँ भी कोएफिशिएंट ऑफ इलास्टिसिटी क्या होगा, इनफाइनाइट। अगर कॉर्ड स्ट्रेच हो ही नहीं रहा है, नॉन स्ट्रेचेबल है, तो के को अगर हम इनफाइनाइट यहाँ पे रखते हैं और ऊपर नीचे के से पहले डिवाइड कर लेते हैं तो मुझे टेंशन ये मिल जाएगी। देखो मैं दिखा देता हूँ इसको, कंफ्यूज मत होना, ये पार्ट ऑफ द question नहीं है, बट मैं आगे समझा रहा हूँ, ये सब चीज़ें अपन कर सकते हैं ईजिली। के से अगर मैं न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों को डिवाइड कर दूँ तो ये बचता four pi square upon m omega square minus one by k. अच्छा वन बाई के क्या हो जाएगा, tending to zero as k is tending to infinity, तो ये बचेगा simple m omega square L naught upon four pi square, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, दिख रहा है ना ये? तो वही चीज़ है, बस मैंने के को टेंडिंग टू इन्फिनिटी कर लिया। As k is very very large for non stretchable string, we can say it tends to infinity, तो मुझे ये मिल जाएगा। ठीक है, आंसर मुझे यहीं पे मिल चुका था इस question का। चलते हैं नेक्स्ट question की ओर। नेक्स्ट question क्या कह रहा है? नेक्स्ट question कह रहा है a ball is suspended by a thread swings in a vertical plane so that its acceleration in the extreme and lowest position are equal. Find the thread deflection angle in the extreme position. Theta पूछा गया है question में, ये थीटा जो डायग्राम में दिख रहा है, ये एक्सट्रीम पोजीशन ई से डिनोट कर रखी है, लोवेस्ट पोजीशन मैंने एल से डिनोट कर रखी है। ठीक है, एक्सट्रीम पे और लोवेस्ट पोजीशन पे जो वैल्यू है, डायरेक्शन नहीं सिर्फ वैल्यू मीन्स मैग्नीट्यूड है एक्सेलरेशन का, वो इक्वल है। तो एक्सट्रीम पोजीशन पे तो वेलोसिटी होता नहीं है, तो सेंटीपीटल एक्सेलरेशन नहीं होगा, because centripetal acceleration is equal to, sorry not m v square by r, only v square by r, यहाँ पे एल, रेडियस इज एल, तो वी नहीं है तो ए सी भी नहीं होगा। तो किस पे ध्यान देंगे एक्सट्रीम पे? सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ tangential force and tangential acceleration पे। तो एक्सट्रीम पोजीशन पे टेंजेंशियल फोर्स क्या दिख रहा है, m g sine theta. Diagram में देखो, m g sine theta, m g sine theta is equal to m A T. A T यहाँ से मिलता है मुझे, जी साइन थीटा, एम से एम कैंसिल किया, A T is g sine theta. And A C already explain, V नहीं है एक्सट्रीम पोजीशन पे तो वी जीरो रखा था, इसलिए वी स्क्वायर बाई आर भी क्या हो जाएगा, जीरो। तो A C at extreme is zero, यहाँ पे देखो लिखा भी हुआ है, यहाँ से ए टी मुझे मिल गया। क्या ए टी ही टोटल एक्सेलरेशन होगा एक्सट्रीम पे? बिल्कुल होगा, क्योंकि दो टाइप के एक्सेलरेशन होते हैं, ए टी ए सी, ए सी है नहीं, ए टी है, तो ये इसी को बोल सकते हैं, this is total acceleration at the extreme position which is equal to A T and which is equal to g sine theta. A E से डिनोट कर दिया।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट लोवेस्ट पोजीशन पे एक्सेलरेशन को देखते हैं। क्या लोवेस्ट पोजीशन पे वी है? बिल्कुल वी आएगा, ठीक है, और वी होगा लोएस्ट पोजीशन पे, क्योंकि जब ये ई से एल आएगा तो पोटेंशियल एनर्जी लॉस होगी, तो काइनेटिक एनर्जी गेन होगी, तो यहाँ पे बिल्कुल वी आएगा। तो हम लोग बोल सकते हैं कि वी होगा तो ए सी होगा। क्या ए टी है? ए टी यहाँ पे नहीं है क्योंकि फोर्सेस सारे नॉर्मल डायरेक्शन में, tension and M G force, tension and M G force दोनों ही फोर्स क्या है? नॉर्मल डायरेक्शन में, और दोनों ही फोर्स अगर नॉर्मल डायरेक्शन में है तो हम कह सकते हैं कोई फोर्स ही नहीं है टेंजेंशियल में, तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कैसे होगा? तो यहाँ पे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन नहीं होगा, ठीक है। तो मैं लिखता हूँ A C is equal to V square by R, R means L यहाँ पे, ये तो मुझे मालूम ही था। ए टी ज़ीरो है, अभी समझाया। ए सी वी पे डिपेंड कर रहा है, वी को मालूम कर लेते हैं वर्क एनर्जी थ्योरम से। वर्क एनर्जी थ्योरम लगाई मैंने, loss in potential is equal to gain in kinetic. यहाँ से मुझे वी स्क्वायर मिल गया। वी स्क्वायर, इस वी स्क्वायर की वैल्यू को मैंने यहाँ पे रख दिया। क्या ये लोएस्ट पोजीशन पे टोटल एक्सेलरेशन है? बिल्कुल है, क्योंकि ए टी है ही नहीं, तो ए सी ही टोटल एक्सेलरेशन होगा, इसीलिए मैंने लोएस्ट पोजीशन के एक्सेलरेशन को ए एल से दिखा भी दिया है और V square by L he use किया है, नथिंग एल्स। तो V square by L, V square की वैल्यू वहाँ पे रखी तो मुझे ए एल ये मिल जाता है। अब बोला गया है ये दोनों एक्सेलरेशन इक्वल है, कौन से दोनों? ए ई एंड ए एल, इन दोनों को इक्वेट करते हैं तो मुझे ये इक्वेशन मिलती है। ये इक्वेशन आप हिट एंड ट्रायल से भी सॉल्व कर सकते हैं, ऑप्शंस दिए रहते हैं आजकल पेपर में, और या फिर इतना स्टैंडर्ड वैल्यू है, आप हिट एंड ट्रायल से सॉल्व कर सकते हैं, या आप अपनी ट्रिग्नोमेट्री लगा सकते हैं, ठीक है। मैंने सॉल्व नहीं किया है, हिट एंड ट्रायल से वैसे मुझे दिख रहा था सीधे सीधे, थीटा इक्वल टू यहाँ पे आ जाता है फिफ्टी थ्री डिग्री, तो ये इसका रिजल्ट है। नेक्स्ट question पे चलते हैं। नेक्स्ट question बोल रहा है two spherical bodies with masses m and capital M are joined together by a light thread that passes over a light pulley. Both of them are released from the position shown. Will the lighter ball be lifted from the table immediately after the release? Small m lighter ball है, capital M heavier ball है। Both of them are released from the position shown. Will the lighter ball be lifted from the table after the release? यहाँ पे एक चीज़ और गिवन है जो मेंशन नहीं मैं लिख देता हूँ, m is very very greater than small m। अच्छा, m अगर very very greater than small m होगा तो हम कह सकते हैं यहाँ पे क्योंकि m बहुत ज़्यादा हैवी है, स्मॉल m उसके सामने बहुत लाइट है, तो इसका जो एक्सेलरेशन होगा दैट विल बी जी। इस चीज़ को थोड़ा सा समझ लो, बहुत ज़्यादा टफ भी नहीं है। एम वेरी हैवी है, स्मॉल एम अगर टांग भी देते हैं उस पर किसी भी तरीके से हम अटैच कर देते हैं स्ट्रिंग से, हॉरिजॉन्टल स्ट्रिंग हो या एंगल्ड हो, जैसे यहाँ पे 45 डिग्री पे दिखा रखी, कैसी भी स्ट्रिंग हो, हम बोल सकते हैं एक्सेलरेशन जो आएगा वो जी आएगा।
ऐसा ठीक है। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि यहाँ पे एम वेरी वेरी हैवी है, इसलिए उसको नियरली हम मान सकते हैं फ्री फॉल में है। तो यहाँ पे देखिए ये चीज़ मेंशन भी कर रखी है मैंने सॉल्यूशन में, वैसे तो बता दिए। Suppose that small ball is, अच्छा ये मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया है, मैं आगे बढ़ गया हूँ question में, ठीक है कोई बात नहीं, मैंने आप लोगों को समझा दिया है कि अगर मास ये वेरी हैवी बॉल है, एक बार मैं फिर से जल्दी से समझा देता हूँ, ये अगर वेरी हैवी है, आगे भी आप क्वेश्चंस में ये सब स्टाइल्स और ये ट्रिक पॉइंट्स दिमाग में रख सकते हैं, अच्छे क्वेश्चंस में हमें हेल्प कर जाता है कि mass is very very heavy, fine tension, ऐसे क्वेश्चंस जेई ने भी पूछे हैं। तो यहाँ पे एक मास बहुत हैवी है और एक मास बहुत हैवी होने की वजह से दूसरे के मुकाबले ये हैवी मास फ्री फॉल कर रहा होगा नियरली, ठीक है। तो ये एक्सेलरेशन इसका कितना है, जी। और हम मान लेते हैं question में कि जैसे ही बॉल्स को रिलीज किया गया स्मॉल एम टेबल से नहीं लिफ्ट होता है, is not lifted from the table. और अगर हमारा जो एजम्पशन है या सपोजिशन है सही बैठता है तो पूरा सॉल्यूशन सही लगेगा हमें। अगर ये सपोजिशन कहीं गलत हो जाता है तो हमें खुद ही देखिए पता लग जाएगा, तो हम बोल सकते हैं कि नहीं फिर तो लिफ्ट हो रही होगी, क्योंकि अगर ये चीज़ सेटिस्फाई नहीं होती है तो फिर दूसरा केस यही है कि बॉल लिफ्ट हो जाए। दो ही केस बनता है, एक लिफ्ट ना हो और एक लिफ्ट हो जाए। तो अगर लिफ्ट ना हो ना होने वाला केस नहीं सेटिस्फाई हो पाता है तो सपोजिशन गलत हो जाता है, तो मीन्स लिफ्ट हो रही होगी। मैंने क्या किया है देखो, यहाँ पे इसका एक्सेलरेशन कैपिटल एम का तो जी है ही है। अच्छा कैपिटल एम का अगर एक्सेलरेशन जी है जो कि यहाँ पे दिख रहा है, तो हम बोल सकते हैं स्मॉल एम का एक्सेलरेशन अगर टेबल के अलोंग ए है, तुम लोग कह सकते हो सर टेबल के अलोंग कैसे, ये कैसे बनाया, तो अपन सपोजिशन के थ्रू चल रहे हैं। सपोज क्या किया है अपन ने कि लिफ्ट नहीं हुई है, अगर लिफ्ट नहीं हुई है बॉल तो टेबल के अलोंग ही चल रही होगी, तो यहाँ पे एक्सेलरेशन ए आ गया। अच्छा ए आ गया तो by constraint we have A का जो कंपोनेंट थ्रेड के अलोंग होगा वो जी के बराबर होगा, तो A cos 45 will be equal to G. यहाँ से ए मिलता है मुझे रूट टू जी। अच्छा रूट टू जी मिलता है और टी का कौन सा कंपोनेंट ए देगा, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। ये टी है, इस डायग्राम में यहाँ पे देखो टी, टी का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आता है T cos 45 means T by root two. T by root two is equal to M A, यहाँ पे लिखा है T by root two is equal to M A and A is, A की वैल्यू मालूम की है, ए की वैल्यू रख दी, टी इज इक्वल टू कितना मिल जाता है मुझे टू एम जी। अच्छा टी अगर टू एम जी है तो ऊपर का फोर्स निकालते हैं, इस बॉल पे कितना लग रहा होगा, T Y, T Y is equal to similarly जैसे यहाँ लिखा है ये एंगल 45 डिग्री है तो मैं टी वाई लिख सकता हूँ, सभी लोग लिख सकते हैं T Y is equal to M G sine 45।
और साइन 45 होगा और वन बाई रूट टू, तो M G by root two. अच्छा एम जी है टी, हम्म, यहाँ पे रुको, इसको लिखें T sine forty five, M G नहीं T sine forty five, T की वैल्यू टू एम जी है, two M G into one by root two which comes out to be root two M G which is greater than M G. ये सारी चीज़ें यहाँ पे भी लिखी हुई, कोई बात नहीं, उधर समझा दी। तो रूट मतलब वाई कंपोनेंट जो टेंशन का है दिस वन, ये एम जी से बड़ा आ रहा है, root two M G M G से बड़ा है। तो अगर किसी बॉडी पे फोर्स उसके वेट से ज़्यादा लगा देते हैं वर्टिकल डायरेक्शन, तब तो वो उठता ही है। तो मतलब यहाँ पे जो बॉल है विल लीव द टेबल, तो अपना सपोजिशन क्या हो गया, रॉन्ग। तो आंसर में लिखेंगे लिफ्ट अप हो जाएगी। क्लियर है? तो Physics Rocks के इस वीडियो में इतना ही। आप लोगों को अच्छा लगा हो ये वीडियो तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करें, और कोई सजेशन हो, पॉजिटिव सजेशन हो, नेगेटिव आप कुछ बताना चाहते हो कि मैं सुधार सकूं, तो आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर मेंशन करें, ज़रूर लिखें। आपका वहां पे स्वागत है। नमस्कार स्टूडेंट्स।